Hey guys welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ waterproof makeup की सच्चाई कि सचमुच जो प्रोडक्ट हमारे पास है कुछ एक नॉर्मल प्रोडक्ट से क्या सचमुच हम एक waterproof makeup कर सकते हैं? बिकॉज ये बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है और ट्रेंड में चल रहा है waterproof makeup. मतलब कि दस रुपये के प्रोडक्ट से भी लोग waterproof makeup कर डालते हैं और यूँ पानी पटा पटा के दिखाते हैं कि ये देखिए बिल्कुल मेरा makeup निकल नहीं रहा है। लेकिन एक सच्चाई मैं आपको बता दूँ, बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि कैमरे के आगे नज़र नहीं आती है। ठीक है, दस रुपये के प्रोडक्ट से कोई waterproof makeup हो सकता है? तो इसको जानने के लिए हम उन सब चीज़ें से प्रोडक्ट से makeup करेंगे जो कि एक्चुअल में हम सभी के पास वो सारे प्रोडक्ट होते ही हैं, और हम जानेंगे इस वायरल वीडियो की सच्चाई कि सचमुच waterproof makeup हमारे makeup को कितना ज़्यादा वाटरप्रूफ बना पाता है। बिकॉज आपको तो विश्वास हो जाएगा कि हमने ये वीडियो देखा, इसमें ये सारे प्रोडक्ट से waterproof makeup किया जाता है, हमने makeup कर लिया, पार्टी में गए और वहाँ जाने के बाद पता चला कि makeup हमारा बिल्कुल ख़राब हो गया। जब makeup ख़राब हो जाता है तो ना तो आप पिक्चर क्लिक करवा पाते हो, ना अच्छी तरीके से आप इंजॉय कर पाते हो। तो इसीलिए ये जानना ज़रूरी है कि कितना हद तक ये आपके makeup को वाटरप्रूफ बना सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। बट उससे पहले अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब ताकि ये वायरल वीडियो की सच्चाई आपको पता चल सके। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, लेट्स स्टार्ट. हम स्टार्ट करते हैं waterproof makeup. बट makeup करने से पहले स्किन केयर करना जरूरी होता है, चाहे आप वाटरप्रूफ कर रहे हो या फिर नॉर्मल makeup कर रहे हो। तो चेहरे को अच्छी तरीके से मैंने कर लिया है वॉश, आप देख सकते हो। और वॉश करने के बाद इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है कि मैंने अभी तक मॉइस्चराइजर नहीं लगाया है। चेहरे को वॉश करने के बाद यहाँ पे मैं सबसे पहले अप्लाई करूँगी टोनर। तो ये टोनर है गुड वाइब्स का। अगर आपके पास टोनर ना हो तो इसकी जगह पे आप गुलाब जल लगा सकते हो, बिकॉज गर्मी में ये ज़्यादा अच्छा होता है। ठीक है, ये क्या करता है कि आपके makeup को मतलब कि वो मैटिफाई लुक देता है, जिससे जल्दी आपके makeup पे वो ऑयल नहीं आता है, ऑयल को कंट्रोल करता है। तो इसलिए हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे टोनर। तो ये मैंने टोनर अप्लाई कर लिया है। अब इसे थोड़ा देर छोड़ देते हैं ताकि ये ड्राई हो जाए। तो ये देखिए मेरा टोनर ड्राई हो चुका है। जब टोनर ड्राई हो जाए उसके बाद हम अप्लाई करेंगे मॉइस्चराइज़र। तो मॉइस्चराइज़र आप सभी को पता है अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही लगाना चाहिए, लेकिन इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है ना कि मॉइस्चराइज़र लगाने का दिल ही नहीं करता है। तो इसके लिए मैं हर एक सीज़न में जब भी गर्मियाँ आती है तो मैं यूज़ करती हूँ एलोवेरा जेल का। ये स्किन को हाइड्रेट रखता है, चेहरे से दाग धब्बे को दूर करता है और एक मैटिफाई लुक देता है। तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो एज अ मॉइस्चराइज़र मैं एलोवेरा जेल का ही यूज़ करती हूँ। बहुत ही थोड़ा सा, इतनी सी क्वान्टिटी में लूँगी, इसे अपने चेहरे पे अप्लाई करूँगी। तो ये देखिए मैंने लगा लिया है एलोवेरा जेल। अब देखिए इस जेल को ड्राई होने में थोड़ा सा समय लगता है, इसलिए लगाने के बाद थोड़ा देर मैंने इसे छोड़ दिया है। अब ये हमारा मॉइस्चराइज़र भी कंप्लीट हो चुका है, मतलब कि यहाँ पे हमारा स्किन केयर कंप्लीट हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं makeup की तरफ। तो
तो अब हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे प्राइमर। तो प्राइमर भी आपको अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही लेना चाहिए। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ इनसाइट का थ्री इन वन प्राइमर। ये काफ़ी अच्छा प्राइमर होता है और मैं बहुत दिन से इसी प्राइमर का यूज़ कर रही हूँ। तो मेरी जो स्किन है ना वो नॉर्मल है, तो इसीलिए कोई भी प्रोडक्ट मेरे ऊपर चल जाता है। तो थोड़ा सा प्राइमर हम लेंगे एक मटर के दाने जितना, और इस प्राइमर को पहले हम इस तरीके से यहाँ पे टी जोन पे अप्लाई करेंगे बिकॉज़ यहाँ स्वेट बहुत ज़्यादा आता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ओपन पोर्स की प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा होती है। जब ये आप प्राइमर अप्लाई करते हो ना तो ये पोर्स को बिल्कुल मिनिमाइज कर देता है, जिससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा स्मूथ दिखती है। तो जहाँ पे ओपन पोर्स की ज़्यादा प्रॉब्लम है ना, वहाँ पे आपको ज़्यादा फोकस करना है और इस तरीके से आपको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के आपको के बाद ना आपको देखिए कि स्किन आपकी बहुत स्मूथ दिख रही है। तो हम बढ़ते हैं अगले स्टेप में। अभी आप देख सकते हो ये दाग धब्बे दिख रहे हैं, तो बहुत लोग क्या करते हैं, बहुत बड़ा गलती करते हैं, कंसीलर को स्किप कर देते हैं और सिर्फ अप्लाई करते हैं foundation, ठीक है। तो अगर आप foundation अप्लाई करते हो ना तो कोई फ़ायदा नहीं इसे लगाने का, बिकॉज़ इसके लगाने के बाद जो दाग धब्बे हैं ना वो उभर के दिखने स्टार्ट हो जाते हैं, जिससे आपका makeup ग्रे या फिर काला पड़ जाता है। तो इसीलिए अगर आप foundation परचेज करते हो तो आपको एक कंसीलर ज़रूर लेना चाहिए, ठीक है। इसीलिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर, और ये कंसीलर आप देख सकते हो मेरे स्किन टोन से एक टोनर लाइटर है, तो आपको भी ऐसा ही कंसीलर लेना चाहिए। और बहुत ही अच्छा कंसीलर है, मतलब कि इतने सस्ते प्राइस में इससे अच्छा आपको कंसीलर नहीं मिलेगा। तो जहाँ पे भी आपको पिगमेंटेशन है, दाग धब्बे हैं, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, वहाँ पे आपको इसे अच्छे तरीके से अप्लाई कर लेना है। या फिर अगर स्किन टोन आपका कहीं बहुत ज़्यादा ब्राइट है, कहीं काला है, तो उसे आपको इवन करना है। उसके बाद आपको ब्यूटी ब्लेंडर लेना है, इसे पहले से डैम करके रखिए, मैंने नहीं कर रखा था तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पे makeup फिक्सर स्प्रे कर दिया, या फिर अगर आपके पास टोनर है टोनर स्प्रे कर दीजिए ताकि इसमें मॉइस्चर हो जाए। अगर एकदम ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर आप यूज़ करोगे ना तो ये बहुत ज़्यादा makeup प्रोडक्ट को भी खा जाएगा और makeup को बहुत ज़्यादा ये ड्राई बना देगा, वो स्मूथनेस नहीं देगा। इसीलिए ब्यूटी ब्लेंडर को थोड़ा कीजिए डैम। अब इससे जितने भी कंसीलर हमने लगा रखा है उसे अच्छी तरीके से कीजिए ब्लेंड। अब देखिए कंसीलर ब्लेंड होने के बाद मेरा स्किन टोन कितना इवन दिख रहा है, पहले से कितना अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे foundation. Foundation के लिए मैं ये Lakme का foundation यूज कर रही हूँ। ये बहुत ही मैटिफाई अच्छा है, अगर आप गर्मी के सीज़न में इस foundation का यूज़ करते हो तो एक मैट लुक आपको देता है। तो इसमें एक स्पेचुला आता है, कोई भी पंप नहीं होता है, इसके कारण बहुत ज़्यादा foundation बर्बाद हो जाता है, बट कोई बात नहीं, स्पेचुला की हेल्प से भी चेहरे पर मैंने अप्लाई कर लिया। अब अप्लाई करने के बाद इसे हाथों से अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया, बिकॉज अगर आप डायरेक्ट ये ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करोगे ना, सारा का सारा ब्यूटी ब्लेंडर खा जाएगा प्रोडक्ट। इसीलिए पहले हाथों से अच्छे तरीके से फैला दीजिए, उसके बाद अच्छी तरीके से foundation को ब्लेंड कीजिए। अब इसी foundation को मैं अपने आईलिड पर भी अप्लाई करूँ ताकि थोड़ा ब्राइट दिखे, ताकि बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट खरीदने की ज़रूरत ना पड़े, जैसे कि फिर से कंसीलर खरीदने का ज़रूरत पड़ेगा स्किन को हाईलाइट करने के लिए। बट एक आप नॉर्मल makeup करते हो ना तो इतना चलता है। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने पूरे makeup को सेट करने के लिए यूज करने वाली हूँ ये फिटमी का फाउंड सॉरी कॉम्पैक्ट पाउडर, जिससे आपका makeup ना और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा और लंबे समय तक एक मैटिफाई आपको लुक देगा। उसके बाद मैं कंट्रोल करने वाली हूँ अपने नोज़ को, ठीक है। अगर आपका चेहरा जैसे कि डबल चिन की प्रॉब्लम है तो वहाँ पे आप कंट्रोल कर सकते हो, लेकिन मेरा थोड़ा फॉरहेड बड़ा था तो मैंने वहाँ पे कंट्रोल किया, मतलब कि जो ज़रूरत लग रहा था मेरे फेस पे, जहाँ पे कंटूरिंग की ज़रूरत लग रही थी, बस मैं उतना ही कंटूरिंग करती हूँ। तो अभी जो मैंने कंटूरिंग यूज़ किया था ना वो पाउडर फॉर्म में यूज़ किया था, बिकॉज अगर आप समर में makeup करते हो ना, जितनी भी चीज़ें अगर आप पाउडर फॉर्म में यूज़ करते हो तो ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है। अगर आप बिगनर्स हो ना तो आपके पास एक ऐसा पैलेट ज़रूर होना चाहिए जिसमें ब्लशर, हाइलाइटर और कंटूरिंग तीनों ही हो, ताकि ये ये कैरी करना भी बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है और इसे यूज़ करना भी बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है।
तो अब मैं अप्लाई कर रही हूँ ब्लशर, तो ब्लशर भी मैं पाउडर फॉर्म में यूज कर रही हूँ। अब देखिए एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, अगर आपने एक बार अपने पूरे बेस को पाउडर से सेट कर दिया उसके बाद आपको कोई भी क्रीम या फिर लिक्विड चीज़ें नहीं यूज करनी है, नहीं तो makeup आपका बिल्कुल पैची हो जाएगा, बहुत ही ख़राब आपका makeup दिखेगा। इसीलिए पहले जितनी भी लिक्विड या फिर क्रीम का आप काम कर रहे हो ना, पहले उसे काम कर लीजिए। तो वह हमारा बेस makeup हो चुका है फिक्स। अब हम यहाँ पे करने वाले हैं आई makeup. तो सच बताऊँ आई makeup समझ में नहीं आता कि कैसा आई makeup करो, बिकॉज जो मैंने सूट पहन रखा था ना उसका, उसके कलर का मतलब कि मेरे पास है आई शेडो, लेकिन मैं ये वीडियो कहीं और शूट कर रही थी, इस करके मैं वो नहीं ला पाई, तो मुझे कुछ अलग makeup करना पड़ा, जैसे कि इस तरीके से मैं आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने वीडियो को स्पीड कर दिया है ताकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो ना बने। तो इस तरीके से मैंने किया आई makeup. अगर आपको आई makeup अच्छा करना है ना, अगर आप थोड़ा भी प्रोडक्ट अप्लाई करते हो उसे बहुत अच्छी तरीके से अगर आप ब्लेंड कर देते हो ना, तो आई makeup बहुत ही खिल के आता है, बहुत ही स्मूथ आपको लुक आता है। तो इसीलिए थोड़ी ब्लेंडिंग पे आप ज़्यादा ध्यान दीजिए। तो ये हमारा आई makeup हो चुका है। उसके बाद हम अपने आईब्रो को भी अच्छी तरीके से सेट कर लेते हैं। अब आईब्रो होने के बाद यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ आई लाइनर। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या गलती कर दिया कि मुझे आई लाइनर यूज करना चाहिए था वाटर प्रूफ वाला, लेकिन मैंने ये नॉर्मल आई लाइनर यूज कर लिया था। अब देखिए आगे क्या होता है। तो आई लाइनर यूज करना भी बड़ा मुश्किल होता है, अगर आप एक आंख में करो ना तो दूसरी आंख में मतलब कि कुछ अजीब अजीब ही उसका शेप बन जाता है, फिर दूसरों को फिक्स करो फिर वैसा हो जाता है। लेकिन आज कुछ ऐसा नहीं हुआ था, आज सही से मेरा दोनों ही आईलाइनर अच्छी तरीके से लग गया था। अब देखिए मैं कोई प्रोफेशनल तो हूँ नहीं, ठीक है, मैंने भी यूट्यूब से ही देख के सीखा है, जितना सीखा है उतना मैं आपको बता रही हूँ। तो अब उसके बाद हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे मस्करा। तो यहाँ पे मस्करा भी मैंने वाटर प्रूफ ही यूज किया था। अब मस्करा यूज़ करने के बाद काफ़ी अच्छा हमारा लुक लग रहा था, जैसे कि आप देख सकते हो। तो अब फाइनल हमारा लुक है, इसे कंप्लीट करने के लिए हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे थोड़ा सा लिपस्टिक का, ठीक है। तो अगर आपने makeup किया ना, थोड़ा बोल्ड लुक चाहिए, जैसे कि अगर आप वेडिंग पार्टी में जा रहे हैं तो यहाँ पे आप रेड लिपस्टिक यूज कर सकते हो। और मैं सच सच बताऊँ, मेरा जो फेवरेट कलर है ना वो रेड ही है, ठीक है। तो आज मैंने ये वाला हैक देखा, मतलब कि देखा था इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा ये काजल यूज करने का और उसके बाद ये लिपस्टिक लगाने का, इसे ये जो लिप का शेप ना बहुत अच्छा आता है। तो मैंने सोचा कि चलो मैं भी ट्राई करती हूँ और सचमुच अच्छा भी आया। अब यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे हाइलाइटर ताकि हमारा जो चेहरा है ना बहुत ज़्यादा ग्लो करे, जैसे कि आप देख सकते हो। जैसे ही मैंने हाइलाइटर लगाया, देख सकते हो कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। अब makeup को फिक्स करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तभी आपका makeup लॉन्ग लास्टिंग होता है। यहाँ पे मैंने फेस कनाडा का यूज़ किया था makeup फिक्सर।
तो ये हमने अच्छे तरीके से अपने makeup को कर दिया है सेट। यहाँ तो हमारा makeup हो चुका है, लेकिन अब मैं फुल makeup करके आती हूँ, यानी कि जो लुक है उसे पूरा कंप्लीट करके आती हूँ।
ये देखिए गाइज, ये मैं हो चुकी हूँ फुल रेडी और ये makeup आपको कैसा लग रहा है? मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है, मैं खुद ही अपनी बड़ाई कर रही हूँ। तो ये कमेंट करके आप बताइएगा कि ये makeup आपको कैसा लगा। अब देखिए मैंने पंखा बंद कर दिया, अब ये देखिए ये पसीना आना स्टार्ट हो गया, ये देखिए ये पसीना आ रहा है, लेकिन देख सकते हो अभी तक makeup काला नहीं पड़ा है या फिर ख़राब इसीलिए नहीं हुआ है बिकॉज अभी तक मैंने इस पसीने को साफ़ नहीं किया है। जैसे ही आप इसे हाथ लगाओगे ना, जो makeup है ना वहाँ आपका निकल जाएगा। तो इसीलिए जब भी आपका makeup ऐसा हो जाए ना, पसीना आना स्टार्ट हो जाए ना, तो एक आप काम कीजिएगा, पंखे के आगे आराम से बैठ जाइए और जो स्वेट है उसे ड्राई होने दीजिए। जैसे ही पसीना आपका ड्राई होगा ना, जैसा था आपका makeup वैसा ही दिखेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा।
ठीक है, पंखा मैंने इसलिए बंद कर दिया है because जब मैं बोलती हूँ तो उस वॉइस में घरघराहट आती है, क्लीन आवाज़ नहीं आता, इसलिए मैंने कर दिया है पंखा बंद। तो चलिए हम जल्दी से टेस्टिंग करते हैं, नहीं तो ये पसीना से ही सारा makeup हमारा निकल जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पानी डालना। टिक्की को साइड कर देते हैं थोड़ा। ये देखिए इतना सारा पानी डाल दी, लेकिन makeup कहीं से भी निकला हुआ नज़र नहीं आ रहा है, बिल्कुल सही लग रहा है, है ना। थोड़ा सा और डालती हूँ। तो ये देखिए ये makeup बिल्कुल भी सही में ख़राब नहीं हुआ है। कैमरे में मुझे भी नहीं पता चल रहा है कि ये makeup निकला है कि नहीं। ये आईने में जब देखूंगी ना सामने से तब समझ में आएगा। सही में गाइस makeup तो नहीं निकला है, लेकिन मैं आपको बताऊँ makeup की जो वो स्मूथनेस थी ना वो बिल्कुल ही चली गई है। बिल्कुल ही अजीब सा पैचीपन मेरे चेहरे में आ गया ये पसीना डालने से। अभी मैं आपको दिखाती हूँ बिल्कुल नेचुरल लाइट में, एक मिनट। ये देखिए ये कितना ज़्यादा makeup निकल रहा है, मतलब कि कौन बोलता है कि ये waterproof makeup है ये।
सो गाइस हम आते हैं फाइनल रिजल्ट पे कि makeup हमारा कितना परसेंट तक वाटरप्रूफ हो पाया था। आपने देखा नेचुरल लाइट में makeup कैसा दिख रहा था और ये हैंकी में भी आया है, मतलब कि पूरी तरीके से makeup हमारा वाटरप्रूफ नहीं है। बट अभी भी आप देख सकते हो, अभी भी आपको ऐसा लग रहा होगा कि makeup तो अभी भी सही दिख रहा है, जैसे कि आई makeup और चिक्स पे जो ब्लशर और हाईलाइटर वो आपको नज़र आ रहे हैं, लिपस्टिक भी सही है, बट माउथ के अराउंड जो makeup है ना वो फटना स्टार्ट हो गया, वो ड्राई पड़ रहा है, काला पड़ गया है और बस आधे घंटे के बाद makeup की हालत बहुत ज़्यादा रद्दी हो गई है।
होगा कि makeup बहुत अच्छा है, अभी भी बहुत स्मूथ दिख रहा है।
आप देख सकते हो कितना बुरा कंडीशन हो गया है। तो बस मैं यही बोलूँगी makeup बिल्कुल भी वाटरप्रूफ नहीं हो पाया था। बट हाँ, एक बात आप ये भी सोचिए कि makeup करने के बाद कोई भी अपने चेहरे पे एक बोतल पानी नहीं डाल देता है। अगर आप थोड़ा बहुत पसीना भी आता है आपको या फिर आप थोड़े बहुत गीले भी हो जाते हैं तो भी अगर इस तरीके से makeup करते हो तो आपका makeup चार से पाँच घंटा तक ईजी से टिक जाएगा, बट ये पूरी तरीके से वाटरप्रूफ नहीं है। सो ये जानकारी आपको कैसे लगी ये कमेंट में बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ऐसे वीडियो को देखने के लिए कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तो अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।